गोड एविनिंग बच्चों, शाम के 6 बजे हैं और ये SSC Seasal Tier 1 2019 का जो कि 3 March 2020 को शिफ्ट 2 में हुआ, ये पेपर में आपको solution इसका दे रहा हूँ आपको और Shift 1 का मैंने कल कर आये था बच्चों, जो बच्चे नहीं देख पाए हूँ, जरूर देख ले, आप सीरीज में अगर करेंगे, सारे पेपर सालो करेंगे, तभी आपको इसका फादा मिलेगा, ठीक है, चले बरते हैं आगे और देखते हैं कौन कौन से सक्सेंस हैं हमारे पा पैथरिक का सनननिम क्या होगा, पैथरिक मिन्स क्या होता है, जो प्यक्ति सिंग पैथरिक हो, मिन्स करुणा से, दया से भरा होता है, वो पैथरिक होता है, ठीक है, तो पैथरिक का सनननिम क्योरियस तो नहीं होगा, अगर आपको याद हो, कीन होता है, या इगर होता है, य यू यू जोड़ दे, unimportant, ये भी नहीं होगा आपका, pitiful होता है, pitiful मेंस क्या होता है, kind of, means pathetic या sympathetic, और dull नहीं होगा, dull मेंस क्या होता है, कई होता है बच्चों, अगर आप color के sense मिलेते हैं, तो dull मेंस धुदला होता है, और एक व्यक्ति के sense मिलेते हैं, तो dull मेंस बिल्कुल nearest ह होता है, अर्थात, जो बहुती बहुत सुष्ट सा देखता हो, inactive होता है, वो dull होता है, तो pathetic का synonym क्या हो जाएगा, आपका, pitiful हो जाएगा, ठीक है, जितने वर्स हों बच्चों, उनको भी देखा करें, जरू नहीं कि यह pathetic ही तियार करें, और synonym आपने तियार करें, pitiful हो है, ऐसा नहीं, सारी वर्स तियार करेंगे, तब आप exam में बहतर कर पाएंगे, यह आपको grammatical error देखना है, कौन से portion में grammatical error है, ठीक है, देखते हैं, the modern man, सही है, एक जो आधुनिक व्यक्ति है, modern man है, man singular है, तो इस सही है, इसके साथ adjective है, बिजी, और बिजी के साथ आपक जो आधुनिक व्यक्ति है, वो busy है, acquire करने में, क्या acquire करने में, क्या प्राप्त करने में, more and more wealth, सही है, अधिक से अधिक को wealth, अगर यह much and more होता, या more and most होता, तो गलत होता, यह end के पहले गर comparative degree है, तो end के बाद भी comparative है, सही है, more and more wealth, end, end designing, यह अगली class है आपक, end designing, किस से जुड़ रहा है, acquiring से, अगर इस designing के अस्थान पे, end design होता, या end designed होता, तो गलत हो जाता, क्योंकि end के पहले, आपकी कौन सी present parts पर ली गई थी, acquiring, तो end के बाद भी क्या आना ची, INZ form, सही है, designing, क्या ची design करता है वो, ways, वो तरीके, वो तोर तरीके, to invest है न, यहाँ पे to invest, invest करने के लगाने के लिए, क्या invest करने के लिए, it, it किस के लिए है बच्चों, it किस के लिए है, wealth के लिए है, अगर यहाँ it के अस्थान पे, them होता, तो यह क्या हो जाता, गलत, क्योंकि wealth यहाँ पे uncountable noun के रूप में है, तो फिर them गलत हो जाता, इसलिए it भी यहाँ पे सह यही है more sense pleasures अब यहाँ दो चेहें बच्चों यहाँ पर क्या था more and more wealth वो gain करता है more and more wealth acquire करता है तो उसे more and more sense pleasures में क्या करेगा खर्च भी करेगा और अगर more and more sense pleasures में खर्च करेगा यहाँ तो किवल more लिखा है यानि पहला जो correction कर लें वो कर लें more and more दूसरा अगर वो sense pleasures ले रहा है तो हम pleasures अगर noun ले रहें तो sense से बहतर वड़ हम चूज करते हैं जो यहाँ पर बहतर भी रहेगा वो क्या है sensual तो हो जाएगा invest it in more and more sensual pleasures यागर यह चल भी चाहएगा sense pleasures तो यहाँ more and more ले लें यानि हमारा चो error portion होगा वो किस में हो जाएगा थार portion में in more sense pleasures in more and more sensual pleasures बैतर रहेगा आपका ठीक है एंटरिम चूज करना है आपको hilarious hilarious क्या होता है जो बेक्ती अतिप्रशन होता है मेंसो बहुत अधिक खुश होता है overjoyed होता है क्या होता है जो overjoyed होता है वो hilarious होता है तो एंटरिम ढूणना है तो happy तो इसका synonym हो जाएगा blight मींस भी क्या होता है खुश प्रसन तो इस सनननिम हो जाएगा मेरी भी क्या होता है खुश प्रशन ये भी इसका synonym हो जाएगा अगर ये थीन ओ happy blight और मेरी synonym हो जाएगे तो क्या आपको बताने क्यों जरूत है answer क्या हो जाएगा sad तो hilarious का antonym क्या हो जाएगा sad हो जाएगा hilarious मींस बहुत अधिक खुश अति प्रशन तो sad दुखी उदाश select the most appropriate word to fill in the blank ये fill in the blank है आपको चूज करना है it is an dash day यानि एक ऐसा दिन है कैसा है आगे देखते हैं to start your new business यानि आपके नए बिजनेस को शुरुआत करने के लिए शुरू करने के लिए यह एक ऐसा दिन है कैसा दिन है यह एक odysis मेंस धेटते से भड़ा हुआ है मेंस धिश्टता से भड़ा हुआ है क्या odysis यहां सही रहेगा odysis मेंस दो होता है एक होता है essence में साहसी के essence में अगर आप लेते हैं तो ये क्या होता है brave हो जाता है या adventurous हो जाता है ये हो जाएगा आपका और अगर आप इसे धेंट के sense में लेते हैं तो ये हो जाएगा insolent हो जाएगा imprudent हो जाएगा saucy हो जाएगा तो क्या ये word यहां सही रहेगा इस sense में क्या दिन को और ये business को शुरुआत करने के लिए साहसी दिन की जरूरत है या धींठ दिन की जरूरत है नहीं तो ये हटा देते हैं नेक्ट वड़ है auspices auspices किस से बनाए बच्चो आश्पिस से आश्पिस क्या होता है means कोई चीज तो मंगलकारी हो मंगलकारी हो means आपके लिए बहतर हो अर्था जो कहीं कहीं blessed हो वो auspices होता है जो auspices से बनाए तो auspices की मीनिंग अगर हो गई मंगलकारी means शुब हो तो आपकी business को शुरूर करने के लिए कौन से दिन की जरूरत पड़ेगी इसी दिन की न ये जो audices यहाँ पे है ये भी negative word था ये जो ominous है ये भी अमंगलकारी होता है अशुब वाला संकेत देने वाला होता है अप शकुन वाला होता है तो ये भी आपका negative word है occasional क्या होता है occasional means होता है दो अर्थ में होता एक प्रासंगिक के sense में और एक होता है यदा कदा means कभी कभी ही तो क्या कभी कभी वाले दिन के जरूरत आपको है इसी आपके लिए तयार होगा आपका यहां कौन सी जुरूत आपको है, auspices के, बचो इसी auspices में, अगर आप ly जोड लेंगे, तो यह adverb हो जाएगा, अभी यह क्या है, o-u-s के साथ, adjective है, यह भी adjective, यह भी adjective, यह भी adjective है, और al के साथ, यह भी adjective, क्योंकि occasion से बना है, occasion मिन्स आउसर, occasional आउसर आउसर पर, और occasionally मिन् ठीक है, तो यहां पर आपको जो चूज करना है, वो auspices हो जाएगा, पांचवा question आपका है, narration का question है, indirect में आपको बदलना है, जो बहुत आसान बचो, ठीक है, actually seasonal tier 1 को qualify करना बहुत मुस्किल नहीं बचो, आराम्स कर सकते हैं, बस यह देखना है, कि आप कितने numbers acquire कर लेते है अगर आपको बहतर करना है, तो over 22, यानि base से उपर ही आपको numbers gain करने, मतलब questions आपको सही करने होंगे आपको, he said it to me, what are you doing, कल वाली shift में अगर आपने देखा हो, कल जो मैंने शालब कराया था, उसमें helping verb से शुरू था question mark था, तो आपको मैंने कहा था, वहां पे if होगा, और यहां पे आश्क्र या inquired हो जाएगा, ठीक है, तो यहां बस क्या हो गया, helping verb की बजाए, wh से शुरू है, और यहां question mark है, तो दो चीज़ क्लियर हो गया होगा आपका, कि यह जो said है आपका, यह हर हाल में क्या होगा, आश्क्र या inquired हो जाएगा, और inverted कॉमा के अस्थान पे w या चाएगा, यानि अगर वाक में आपके that दिया गया होगा, तो यह क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, he said what I had been doing, यहां said देखते ही समय न गमाएं, गलत हो गया आपका, he asked me, पहला portion सही है, he asked me what, यह भी सही है, that तो है नहीं यहां पे, what, और फिर पहले subject लेंगे आप, चुकि what of conjunction हो गया यहां पे, तो पहले subject आएगा, तो अगर आप you को me को देखेंगे, तो क्या बन गया, I, तो what I, और our present continuous जाएगा, past continuous में, तो what I was doing, सही है, अब देखने हैं, जो तनी होने चे समय बचाना है, तो लेकिन फिर भी देख लें, he asked me that, finish बचो, that तो आएगे न He said, शड़ तो आएगे नहीं, यानि आपका answer क्या है, बिलकुल accurate है, सही है आप, ठीक है, select the most appropriate word to substitute the underlined word of the given sentence, if no substitution is required, select no improvement, यहां आपको change किसको करना है, बच्छों, पता है, यहां आपको change करना है, degrade in values को, यही आपका improve करना है, अगर जरूरत है तो, तो सबसे पहले देखते हैं, क्या improvement की जरूरत है, क्या यह सही है या गलत है, तो there is a great degrade, degrade तो verb की तरह use होता है, बच्छों, अगर great यहां adjective है, तो आपको यहां किसकी जरूरत पड़ेगी, noun की, तो फिर degrade तो होगा नहीं, यानि हमको improvement की जरूरत है, तो यह no improvement, finish, degradation of values, degrade का noun form क्या होता है, degradation, गिरावट जिसको आप decline कहते हैं, deliberation, यह तो याद होगा आपको चर्चा, बहस किसे चेज़ पर, तो यहां तो इसका matter नहीं है, demonstration, values को आपको प्रदरशित तो करना नहीं आपको है, यह करें modern age में, जो values हैं, हमारी नैतिक मुल्य हैं, उनमें बहुत बड़ी गिरावट देखे जा सकती, मलब गिरावट हो रही है, तो degradation क्या हो जाएगा, noun हो जाएगा, तो there is a great, great के बाद noun चाहिए, there is a great degradation of values, ओके, और degradation of values होता है, नहीं कि degrade in values होगा, close test आपका है, जासा कि समझ रहे होंगे आप, सबसे पहले वाकिक को पढ़ लेते हैं, पूरे पैसे को पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं, positive है, negative है, क्या कह रहे हैं वो हमसे, machines were made, यानि मसीनों का निर्मार किया गया, to be man's servant, क्या बनने के लिए, आदमी का servant बनने के लिए, yet, फिर भी, man has grown, so dash on them, यानि कोई ऐसा ही शब्द आएगा, जिस पर unfit bad था हो, ठीक है, यानि, yet, फिर भी, man has grown, so dash on them, आदमी उन पर इतना हो चुका है, क्या हो चुका है, आगे देखते हैं, that की, they are, ये दे आदमी के लिए तो नहीं हो सकता है, man के लिए दे नहीं हो सकता है, यानि, machine के लिए य His के लिए, आदमी के लिए, His dash क्या बन चुकी है, आगे देखते हैं, Our Lady, पहले से ही, men, यहाँ देखे, men है, men spend most of their lives, यानि, अपना जादातर जीवन जो है, वो व्यतीत कर देता है, looking after, देख भाल करते हुए, and waiting, dash machine, और machine का क्या करते हुए, क्या होते हुए, आगे देखत हैं, machines are very eastern bosses, eastern bosses, कठोर boss है, यानि बहुत कड़क, बहुत निर्दई के रोप में, बहुत कठोरता पुन, बेवहार करने वाली bosses होते ही, कौन machines, क्योंकि आपने क्या बना लिया हुए, आगे देखेंगे, they must be fed with coal, यानि आप उन्हें किसी से क्या खिलाते हैं, उन्हें कोईला खिलाते हैं, and, dash, petrol, और क्या देते हैं, उन्हें, petrol देते हैं, to drink, पीने के लिए, and, oil to wash with, और धुलने के लिए क्या यूज करते हैं, आयल देते हैं, उन्हें आप, and, must be kept, और उन्हें रखा जाना चाहिए, at and, dash, temperature, इस temperature पर, ठीक है, समझ के में बच्चों होए, negative sense में ये वाकिया आपके यूज किये गए हैं, चले देखते हैं, और ये आसान है, कर सकते हैं, आप में जातर बच्चे, देखें, करें, machines were made to be man's servants, सही है, machineों का निर्मार किया गया था, आदमी का नौकर बनने के लिए, उनका काम करने के लिए, yet, फिर भी, man has grown, आदमी बन चुका ह है, so dash on them, इतना अधिक उन पर बन चुका है, क्या inferior, क्या उनसे वो छोटा बन चुका है, helpless, क्या inferior के साथ आप on लगाते हैं बच्चों, तो inferior finish, helpless on them होता है क्या, नहीं, वैसे भी उन पर वो helpless तो बन नहीं चुका है, subordinate on होता है क्या, नहीं, तो subordinate भी खतम, और subordinate मिंस होता है, नीचे, dependent on, बिलकुल easy, आपकी याद होगा, dependent के साथ क्या होता है, इसलिए में कहता हूँ, preposition हमेशा त्यार रखे, dependent on आपको कई बार में नहीं पढ़ाया है, dependent on them, नहीं, आदमी उन पर बहुत अधी क्या हो चुका है, निर्भर हो चुका है, इतना निर्भर हो चुका है, that की, they are, वो है, in a fair way, सही तरीके सर कहा जाए, to become, and they are to become, वो बनने वाली हैं, क्या, his, अगर आदमी उन पर एक दम depend हो चुका है, तो फिर वो क्या बनने वाली हैं, बच्चों, उसकी administrators बनने वाली हैं, प्रशाशक बनने वाली हैं, आदमी की, उसकी slaves बनने वाली हैं, जब वो उन पर पूरी तरस निर्भर है, तो उसकी गुलाम कैसे बनने वाली हैं, अपराधी बनने वाली हैं, नहीं, masters बनने वाली हैं, बिलकुल, जब जिन चीजों पर आप इतने अधिक निर्भर हैं, जिन चीजों को आपने servant बनाने के लिए बनाया था, लेकिन आप क्या बन जाएंगे, masters बन जाएंगे, क्या बन जाएंगे, मालिक बन जाएंगे, ठीक है, already, पहले से ही, men spend most of their lives looking after, यह शुरू से ही क्या हो रहा है, कि आदमी अपना ज्यादा तर्जियों ने वतीत कर देता है, looking after, उनकी देख भाल करते हुए, and waiting-machines, waiting from machines, यह मशीनों से इंतजार करते हुए, नहीं, waiting under machines, मशीनों के नीचे तो रहेगा नहीं वो, नहीं, waiting under नहीं, waiting upon machines, waiting upon machines, wait upon में जानते हैं बच्चों क्या होता है, यह भी prepositional ही एक तरह से है, एक नट, यहां लिख देने हैं बच्चों, wait upon, means होता है, to attend as servant, नौकर की तरह देख भाल करना, तो आलेड़ी क्या है, men spend most of their lives looking after, यहने उनकी देख भाल करता रहता है, and waiting upon machines, और मशीनों को एक नौकर की तरह क्या करता है, उनको attend करता है, कौन? आदमी, यहां wait क्या हो जाएगा, wait upon हो जाएगा, ठीक है? machines are very stern bosses, machines जो होती है, वो बहुत ही कठोर bosses होती है, they, और चुकि कठोर हैं इसलिए, they must be fed with, बच्चों ध्यान रखेगा, confused नहीं होएगा, अगर आप ये वर्ड देखें न, fed up with, ये लिखा होगा, इसके means होता है, त्रस्त हो जाना, क्या हो जाना? त्रस्त हो जाना, I am fed up with you, मैं आप से त्रस्त हो जाना, परिशान हो जाना, लेकिन अगर केवल fed with है, तो इसके means होता है, जो चीज आप भोजन करा रहे हैं, वो दिखाया जाता है, तो they must be fed with coal, यानि उन्हें क्या खाने को चाहिए, कोईला खाने को चाहिए, and पीने को क्या चाहिए, पेट्रोल चाहिए, तो फि यहां must be fed था, ठीक है, यानि must be passive was must be fed, तो end के बाद भी passive was आएगा, तो end must be, क्या, passive was में क्या वर्प की कौन सी फार्म आएगी, third form, passive was में second form आएगी ने, passive was में first form आएगी ने, this form तो आएगी ने आपकी, केवल third form आएगी, end के पहले जो होता है, फार्म वही आपको end के बाद लेना है, तो end के पहले passive was में वर्प की third form थी, तो यहां भी कौन सी फार्म होगी, third form होगी, क्या हो जाएगा, and must be given petrol to drink and oil to wash with and or must be kept और उन्हें रखा जाना चाहिए at an, किस पर रखा जाना चाहिए बच्चों, at an outdated temperature, आउटड़े तो बहुत बार आपने पढ़ा होगा, नहीं, at an optimum temperature, optimum means uncool सबसे अच्छा हो सकता है, at an optimist temperature, अभी आपने कलपरसों पढ़ा था, आशावादी, नहीं, and an optional, वैकलपिक, वैकलपिक temperature पर तो रखेंगे नहीं, उन मशीनों किस पर रखना होगा आपको, uncool temperature पर, मैं इस तो optimum temperature पर, इसी रहा गवा बच्छों, कर सकते हैं आप, रांगली spelt word आपको ध्यान रखें, मैं नहीं कराया बच्छों, आप अपने से करिएगा, मैं PDF डाल देता हूँ, description box में जाएंगे, तो वहाँ आप link पर click करेंगे, तो आप मेरी telegram channel पर जाएंगे, वहाँ पर आपको इसका PDF भी मिल जाए करेगा, ठीक है, कल का भी में डाला था, आज का भी, editorial का भी हर PDF में डालता हूँ, तो वहाँ जो बच्छे telegram channel पर नहों, वो ज्वाइन कर लें, तो वहाँ वैसे मिल जाएगा, और अगर आप ऐसे direct जाना चाहते हैं, direct भी देख सकते हैं, ठीक है, यहाँ रांगली spelt आपको देखना है, mansion, mansion क्या होता है बच्चों, कोई edifice, कोई building, सही है, यानि कोई edifice, कोई building, या फिर कोई structure, यह mansion होता है, तो M-A-N-S-I-O-N, सही है, ostentation, word अगर आपको याद हो, तो इससे बना है बच्चों, ostentate, ostentate में इस होता है, दिखावा करना, प्रदर्शन करना, इसी से बना है, ostentation, यहाँ क्या लग जाएगा, यह, ostentation, noun के रोप में, तो last minute के T-A-T-I-O-N है, और यहाँ क्या है, S-I-O-N है, यानि गलत क्या है, यह, extension आप समझते होंगे, इससे बना है, extend से S-I-O-N हो जाता है, सही है, persuasion किस से बना है, आप जानते हैं, persuasion से बना है, D-S में convert हो गया, सही है, persuasion, किसी को मनाना, मनुहार करना, मनानी का कारी करना, यह persuasion है, ठीक है, वैसे ही, persuasion, प्रेड़ना के sense में, persuasion का अर्थ, यह भी होता है, बच्छों, stimulus, means encouragement, यह भी होता है, तो आपका जो गलत वर्ड है, वो ostentation है, S-I-O-N नहीं होगा, T-I-O-N हो जाएगा, यहाँ आपको most appropriate meaning of the idiom, यानि idiom है, आन, shanks, मेर, ठीक है, अगर आप जानते हो, shank means क्या होता है, foot, मेर मिंस सवारी, घोड़ी, तो आप अगर on foot, अपनी पैर पर चलते हैं, तो you are walking on sanks मेर, तो क्या हो जाएगा, on foot, याद कर लिजेगा, on sanks मेर, means on foot, पैदल सवारी, यहाँ आपको भी फिर से idiom चुनना है आपको, a snake in the grass, intermediate से पढ़ते आ रहे हों बचे, जो लोग आस्तीन के सांप होते हैं, hidden enemy होते हैं, वो a snake in the grass होते हैं, means कौन होता है, a secret enemy, जो आपके साथ ही रहता हो, लेगिन आपसे दगा करता हो, decep करता हो, आपको, बीटरे करता हो आपको, आपको धोखा देता हो, चीट करता हो, तो he is a snake in the grass, VCS किस से बना होगा बच्चों, यह antonim चोज करना है, VCS आप जानते होंगे, wise से बना है, wise क्या होता है, आपका नैतिक बुराई, जब आप कोई नैतिक बुराई करते हैं, वो wise होता है, जब आप कोई धार्मिक बुराई करते हैं, तो वो sin होता है, और जब कोई आप कानूनन बुराई करते हैं, तो वो क्या होता है, आपका कुराईन होता है, ठीक है, जानने, एक sin है, आपने कोई सरकारी यानि राज की ये कानून बुराई दिखाई, जो कानून विरुद्ध है तो वह एक crime है, इसी Vice से क्या बना? VCS, तो Vice का एंट्रीम तो बच्चों की जबान पे होता है Vice का एंट्रीम क्या होता है? याद है Virtue, तो वर्चिव से क्या बना होगा, एंटरिम, वर्चुवस, यही हो जाएगा न बच्छों, वाइस से क्या बना, वीसियस, तो वर्चिव से क्या बन जाएगा, वर्चुवस यह एंटरिम हो गया, बेनफुल भी नेगटिव है, सिनफुल भी नेगटिव है, और wans क्या हो बिलकुल यह उससे कहते हैं शापित हो शाप गरस्त हो वो बेनफुल होता है वेनफुल क्या है पापी होता है जो आदमी एक तरह से ये होता है बच्छो रग र-O-G-U-E वो क्या होता है sinful होता है unfortunate आप जानते है अब भागा दुर भागिशाली जो होता है वो unfortunate होता है unlucky जिसको आप कह सकते है ये पैरा मतलब jumbled sentences है आपको इन्हें arrange करना है कौन सा सबसे पहले आएगा मैंने कल एक clue दिया थे बच्चों आप अगर समय बचाना चाहते जैसे आपने ये nevertheless देखा बचों बिना पढ़े उड़े कुछ भी किये बिना ये nevertheless यहाँ आरम में आ गया फिर कौमा आ गया जिसका अर्थ है फिर भी तो फिर भी के पहले कुछ रहा होगा तभी तो फिर भी आएगा तो ये से अगर कोई है तो वो आपका कम हो जाए बचों ये कभी नहीं होगा a change that is subject से शुरू है हो सकता है देखते हैं but to different people but different people तो तभी आएगा न जब उसके पहले कुछ लोगों के बारे में बात की गई होगी यानि c से कभी नहीं होगा c से है कोई है बे नहीं matter खतम so so तो तभी आएगा न जब कोई कारण बताया गया होगा so क्या है d d से ये भी खतम यानि इस से भी कोई वाक नहीं बनेगा इस से भी कोई वाक नहीं बनेगा और इस से भी कोई वाक नहीं बनेगा तो जब भी बनेगा किस से बनेगा b से बनेगा B हमारे पास कितने हैं बच्चों दो हैं B और B अब हमारे पास KBC के तर्ज़ पर 50-50 है दो ही प्रश्णों में से दो ही आप्संस में से चूज करना है आपको ठीक है तो एक में B के बाद D है और एक में B के बाद C है देखते हैं तो यह तै है कि यह सबसे पहले आएगा A change that is conducive to happiness conducive साथ देखे क्या लगाए 2 यानि एक परिवर्तन that is conducive to happiness जो happiness के अनकूल होता है may be termed as progress उसे हम क्या मान सकते हैं प्रगति यानि progress मान सकते हैं किसे एक change को फिर B के बाद D लेक देखते हैं इसलिए if a change contributes to the growth of these factors यानि इन तथ्यों की बात कर रहा है these factors तो यहां है न यह sound health, economic security and mental satisfaction इन ही तथ्यों के लिए these factors के रहा है यह जो तथ्यों पूरे तो अगर इस सारी तथ्ये A में हैं यानि A के बाद ही क्या आएगा D आएगा A के बाद ही D आएगा अब देखें A के बाद किसमें D है बच्चों यहां है यानि कौन सा B होगा B, C वाला होजाई इन कौन सा option fourth option होजाई ऐसे clues के साहारी आप कर सकते हैं लेकिन फिर मैं कहूंगा आपको पहले पूरी वाक्य को पढ़ना चाहिए तब अर्थ समझ लेंगे ऐसे आसान हो जाएगा कि nevertheless फिर भी sound health यानि अच्छा स्वास्त है economic security आर्थिक सुरक्षा and mental satisfaction मानसिक संतुष्टी are desired by all सभी लोगों द्वारा चाहा जाता है a change एक परिवर्थन that is conducive to happiness जो खुसी के अनकूल होता है वैसा परिवर्थन may be termed as progress किस रूप में जाना जा सकता है क्या कहा जा सकता है उससे प्रगति कहा जा सकता है बट लेकिन different people find different sorry find happiness in different things अलग-अलग लोग अलग-अलग चीजों में क्या पाते है खुसी पाते है so इसलिए if a change contributes to the growth of these factors it is progress यदि ये परिवर्थन in factors के growth में मदद करता है योगदान देता है तो यही क्या कहलाता है प्रगति चुकि A के बाद sound health economic security or mental health ही ये ये इस factors है तो जब भी आएगा A के बाद D आएगा और जब भी आएगा पहले B आएगा तो इन दोनों में A, D कहां पर है यहां पर है one who leaves his own country to settle in बहुत बार अनूचर्चा कियों बच्चों जो अपना देश छोड़कर जा रहा होता है वो कौन होता है बच्चों जो अपना देश छोड़कर जा रहा है एमिगरंट है जो अपना देश छोड़कर आ रहा है वो कौन है एमिगरंट है जो जाब वगरे की तलास में इधर उधर भटकता रहता है इस प्रदेश से उस प्रदेश में वो कौन है, migrant है, प्रवाशी होता है, ठीक है, तो यहां one who leaves his own country क्या हो जाएगा, immigrant, native कौन होता है, जो देशी होता है, foreigner आप जानते हैं बच्चों, tourist भी आप जानते हैं, यह भी आपका ABCD यानि आपका PKWARS system यानि sentence arrange करना है, can I borrow your camera, क्या मैं आपका camera ले सकता हूँ, I will give it back to you next week, मैं आपको कल यह दे दूँगा, अगले सप्ताह दे दूँगा, यह तो तय हैं हैं बच्चों, कि जब आप camera लेंगे पहले बारो करेंगे, तभी आप उसे वापस करेंगे, तय हैं हैं कि A के बाद ही B आएगा, ठीक है, I am going to jungle safari tomorrow, my friend told me that jungle is beautiful in these days, इन दिनों beautiful होता है, यह जंगल, जब भी आएगा, D के बाद ही क्या आएगा, C आएगा, क्योंकि मेरी मित ने मुझे बताया, कि इन दिनों jungle जो है, बहुत beautiful होता है, इसलिए I am going to jungle safari tomorrow, C के बाद D आएगा, और A के बाद B आएगा, है कहीं? पहले A और B एक साथ देख लेते हैं, बच्चों, A और B एक साथ, नहीं, A और B एक साथ है, A और B एक साथ नहीं, A और B एक साथ है, हो गया बच्चों, यह answer, और वैसे देखें, C के बाद D है, और E के बाद B है, बच्चों, पढ़हेंगे बच्चों, ठीक है, मैं आपको बताले रहा हैं ऐसे लिए आप पढ़ें अच्छे समझेंगे धिरी धिरी आपको idea मिल जाएगा sentence improvement है आपका जिसमें आपको ये pleaded for help ये आपको improve करना है यदि जरूरत है तो a man in need pleaded for help ये याचना करना प्रार्थना करना एक आदमी जो जरूरत में होता है pleaded for help उस आदमी ने क्या की सहायता के लिए प्रार्थना की अब ये देखते हैं सही है के ने requested for helping जब आप request लेते हैं न जब आप order लेते हैं जब आप urge लेते हैं जब आप command यूज करते हैं जब आप advisor यूज करते हैं जब आप और कोई word बच्चों जिस तरह यूज करते हैं हो आप request हो गया order हो गया urge हो गया command हो गया advice हो गया, इन शब्दों के साथ बच्च, और भी अगर आप योज़ करते हों, assist वगला कि इन छोड़ें, इन शब्दों के साथ आपको far plus ing नहीं लेना होता है, आपको क्या लेना होता है, full infinitive लेना होता है, क्या लेना होता है, full infinitive, तो requested के साथ far helping नहीं आएगा, requested to help होता, तो वो आपको help के लिए promise कैसे करेगा commanded to help command के साथ to help सही है लिए जो आदमी need में है वो help के लिए command कैसे करेगा इसका मतलब ये plead for खुद क्या है आपका सही plead for means मदद मांगना means प्रार्थना करना तो इसने मदद के लिए क्या की प्रार्थना की यानि क्या हो जाएगा यहाँ no improvement हो जाएगा common error बच्चो grammatical error आपका कि रिए the prime minister along with याद आगया भी कल हम लोग बात करे थे न like along with, with, together with and not in addition to in comparison to as well as besides rather than but इन सब के साथ हमें बाद वाली के अंसार नहीं चलना होता है पहले वाले कर नुसार चलना है तो along with के साथ हमारी subject में क्या है the prime minister अब आगे हराल में ऐसे ही कुछ होगा the prime minister along with the other में along with क्या होता है के साथ साथ यानि अन्य मंत्रियों के साथ साथ प्रधान मंत्री have left यह have किसके लिए होना चाहिए prime minister के लिए तो क्या लगा सकते हैं क्या किसी condition में आप कभी नहीं यहां क्या होना चाहिए hedge होना चाहिए hedge left for America leave far means चले जाना यानि अमेरिका के लिए वो चले गए है प्रस्थान कर गए है यानि यह have गलत है इसका मतलब कहा गलत है आपका यह गलत है यहां have के बज़ाय क्या हो जाएगा hedge यह आपका क्या है active wise passive wise है the thief was being arrested was being plus verb की third form यानि यह वाकिप पहले से ही क्या है passive है तो मेरा clue याद करें बच्चों बहुत आसान हो जाएगा पहले से passive है और was plus being है यानि यह continuous plus being में है तो passive में अगर यह continuous plus being में है तो active में किस में रहा होगा continuous में रहा होगा यही न अब देखते हैं कौन-कौन से में continuous है the police was arresting past continuous the police arrested past infinite the police has इतना आसान देखें अगर मेरा clue याद कर लें आप कोई भी indefinite active was में है passive में continuous कोई भी continuous में active was है तो continuous plus being कोई भी perfect है तो perfect continuous और कोई भी model है तो model plus B passive में यह was being plus third form है तो active में किस में रहा होगा continuous में रहा होगा past continuous में एक ही वाक्य है past continuous का लें बच्चों जिसने पेपर बनाया नों ध्यान ने दिया कि जब आप language the police was तो the police अगर केवल the police है तो यह singular नहीं यूज होता है यह किस में यूज होता है plural में यूज होता है यहां क्या होना चाहिए था वर होना चाहिए था लेकिन grammar के इसापस गलत है लेकिन active passive पे यहाँ पे यही option आपका सही होगा चले आपको यहाँ पे क्या है fill in the blank है बच्चों चूज करना आपको best option he does a heinous crime heinous crime means जगन्य अपराध घिनत अपराध घिनत अपराध happened he happened a heinous crime कभी नहीं he occurred वह घटित हो गया एक heinous crime कभी नहीं he committed हो है जब भी आप कोई गलत कारी करते हैं तो गलत कारी के लिए आपकी वर्ब क्या यूज होती है committed हो जाएगा he made a heinous crime गलत कारी के लिए आप made का प्रियोग नहीं करते हैं committed का प्रियोग करते हैं जैसे बच्चों यह देखें एक वाक्यों he made a suicide सही है गलत है यह made का अस्थान पर क्या होना चाहिए था committed होना चाहिए था क्यों होना चाहिए था क्योंकि suicide करना गलत है आपका ठेक है या अगर यहाँ पर यह होता बच्चों नो यह mistake तो आप made भी ले सकते थे committed भी ले सकते थे लेकिन अगर crime है, तो crime make नहीं किया जाता है, commit किया जाता है, ठीक है, third option हो जाएगा, wrongly spelled word choose करना है बच्चों, आपको आगे बढ़ने की आवश्रक्ता ही नहीं देखे न, क्या इसमें आप गलती कर सकते हैं बच्चों, practical में, this is, यह CLE है, यह नहीं होगा, CAL हो जाएगा, ब flashy होती है, या जो चीज़ें नकली होती है, artificial होती है, वो भी flashy होती है, elegant आप जानते हैं, बढ़ियां बड़ बच्चों, जो आदमी शिष्ट होता है, सौ में होता है, जिसका वेवार, वो आदमी क्या होता है, elegant होता है, यह किससे बना होगा, elegance, noun elegance होता है, elegant adjective होता है, ठीक पच्चाताप, पच्चतावा जिसको आप कहते हैं, तो इसमें पच्चतावे का खोशते हैं, patience तो नहीं होता है, patience क्या होता है, धैरिय आपका, repentance बिल्कुल सही बच्चों, अगर यह वर्ड आपको याद हो, repent, पच्चाताप करना, इसी में ए, अंसी जोड़ करके noun बना द जाएगा, पच्चाताप, misery क्या होता है, परिशानी, दुख की अवस्था, admiration, प्रसंशा, admire से बना है आपका, तो यहाँ, penitence का सननिम क्या हो जाएगा, repentance, पच्चाताप, last question बच्चों है, बिल्कुल easy, a period of 10 years, 10 साल का समय तो आख मूद के आप बता देंगे, क्या होता है, decade होता है, 10 साल के दशक को क्या कहता है, यही होता है न, दशक, कहीं भी अगर d, e, c, a लगा है बच्चों, तुरन समझ जाएं, इसका मतलब ही किसे होता है, 10 से होता है, किसे होता है, 10 से, एक नुर्बश, चले बच्चों, फिर मिलते हैं आप से, जल्दे ही, क्योंकि बैट्रेस के खतम होगी सारे, और शाम को फिर मिलते हैं, कल सुबह मिलते हैं, 9 बजए आप से, ठीक है, थैंक यू फार वाचिंग देश वीडियो, हमेशा खुश रहे हैं आप,